नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका आप सभी का अपने चैनल swadist recipe में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ rava aur gud के बहुत ही टेस्टी और हेल्दी laddu की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो इसकी रेसिपी को देखने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करना नहीं भूलिएगा। और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें मेरी सभी नई और आसान रेसिपीज़ को देखने के लिए। इस laddu को बनाने के लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करूँगी। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई गरम किया है। कढ़ाई में मैं डाल दी हूँ थोड़ा सा घी। घी जब अच्छे से मेल्ट होकर गर्म हो जाएगा तो फिर हम उसमें डालेंगे कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। आप जो भी ड्राई फ्रूट्स लेना चाहते हैं ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे ग्रीन पिस्ता, कुछ किशमिश और आलमंड्स को चॉप कर कर ले लिया है। तो चॉप करते समय ध्यान रखें बहुत ही बारीकी से चॉप करना है ताकि हमें laddu को की बाइंडिंग में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो फ्रेंड्स, ड्राई फ्रूट्स अच्छे से भून गया है। अभी मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दी हूँ और अभी हम ड्राई फ्रूट्स को प्लेट में निकाल लेंगे। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ 100 ग्राम घी। इसको अच्छे से गर्म कर देंगे। तो फ्रेंड्स, जब घी अच्छे से मेल्ट हो गया है, गर्म हो गया है, अभी मैं इसमें डाल रही हूँ 200 ग्राम सूजी, जिसे rava भी कहते हैं, सेमोलिना भी बोलते हैं। और अभी हम डालने के सूजी को कढ़ाई में डालने के बाद इसको अच्छे से स्टर करते हुए बिल्कुल लो फ्लेम पे हम भूनेंगे। तो हमें पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे अच्छे से भूनना है सूजी को। और इधर ये देखिए, मैंने गुड़ लिया है सूजी में डालने के लिए। तो क्या करना है ना, मैं क्या की हूँ कि गुड़ ली हूँ, सूजी का आधा मैं गुड़ ली हूँ, सौ ग्राम मैं गुड़ ली हूँ। तो गुड़ को मैंने पानी में कुछ देर पहले, एक घंटे पहले डालकर रख दिया था। तो गुड़ इसके साथ पानी के साथ अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा गुड़ का सिरप बन के तैयार हो गया है। अभी हम चलते हैं फिर से सूजी की तरफ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि सूजी हमारी बहुत ही अच्छे से भून चुकी है और मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे भूना है। सूजी जब भून जाएगी उसके बाद हम उसमें ग्रेटेड कोकोनट डाल देंगे या फिर डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर हम इसमें ऐड कर देंगे। उसको भी सूजी के साथ अच्छे से भून लेंगे। जब सूजी और कोकोनट अच्छे से भून जाएगा तो फिर हम उसमें ऐड करेंगे गुड़ का सिरप। तो अपने स्वीटनेस के अकॉर्डिंग आप गुड़ का सिरप इसमें डाल सकते हैं। तो मैं अभी आधा सिरप डाली हूँ, ज़रूरत पड़ेगा तो मैं इसमें और सिरप भी बाद में ऐड करूँगी। एक साथ आप डाल देंगे ना सूजी बिल्कुल ही सॉफ्ट हो जाएगा और दानेदार laddu नहीं बनेगा। तो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि गुड़ का सिरप डालने के बाद भी सूजी हमारा कितना खिला खिला है और इसलिए बिल्कुल धीरे धीरे डालें, जितना ज़रूरत हो उतना ही डालें गुड़ का सिरप। और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट्स। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। और अभी मैं इस स्टेज पर गैस को ऑफ़ कर दूंगी और एक प्लेट में इस मिक्सचर को निकाल लेंगे। प्लेट में इसे निकालने के बाद पाँच मिनट तक हम इसे ठंडा होने देंगे। थोड़ा ठंडा हो जाए जिसे हम हाथ से इसे टच कर सकें और laddu बना सके, उतना हमें ठंडा करना है। उसके बाद हम अपने हाथ पे घी लगाएंगे और आप जिस भी साइज़ के laddu बनाना चाहते हैं उस साइज़ के मिक्सचर निकालें और हाथ से इसे दबाते हुए अच्छे से गोल करें और laddu बनाकर तैयार करें। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं कि कितना अच्छा हमारा laddu बनकर तैयार हो रहा है। तो इस तरह से सेम प्रोसेस से सभी laddu को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी हेल्दी rava aur gud ka laddu। ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर ये रेसिपी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करना नहीं भूलिएगा। फ्रेंड्स, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा मेरे सभी नई और आसान रेसिपीज़ को देखने के लिए। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.